दोस्तों, भाड़े के टट्टू कितने भयंकर साबित हो सकते हैं, ये बात अब समझ में आ रही है पुतिन साहब को। जिस आदमी को उन्होंने अपनी जीत की जिम्मेदारी दी थी, वो अब पुतिन साहब को ही हराने पर आमादा हो गया है। पुतिन साहब के खिलाफ हो रहा है विद्रोह। पच्चीस हजार, पचास हजार इतने सैनिक जो है पुतिन साहब के खिलाफ विद्रोह का झंडा बुलंद किए हुए हैं, मॉस्को की तरफ बढ़ रहे हैं, जबकि पुतिन साहब अंदरूनी समस्या से घिरे हुए हैं। कल तक ये यूक्रेन में स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन कर रहे थे, आज स्वयं पुतिन साहब के खिलाफ मिलिट्री ऑपरेशन हो रहा है। और दुख की बात यह है कि पुतिन साहब का खाना परोसते थे, खाना बनाने वाले शेफ थे ये भाड़े के टट्टू, जिन्होंने पुतिन साहब की पीठ पर छुरा घोंपा है। अभी तक पुतिन साहब जो मर्सनरी चीफ थे उनको बैलेंस करते थे अपनी आर्मी के द्वारा, लेकिन जब ये ज्यादा भारी हुए तो आर्मी के माध्यम से पुतिन साहब ने इनको कंट्रोल में करने का प्रयास किया और वो अनकंट्रोल हो गए, अनलीश हो गए पुतिन साहब के खिलाफ। अब जो है ये भस्मासुर पुतिन साहब के ऊपर हाथ रखने के लिए आगे बढ़ रहा है मॉस्को की तरफ। इस समय जबकि पुतिन साहब अपने पूरे युद्ध में सबसे बुरी हालत से गुजर रहे हैं, तो भारत क्या कर रहा है, ये बड़ा सवाल है। दोस्तों, भारत और रूस के बीच में ऑयल ट्रेड हुआ, रुपए में पेमेंट किया भारत ने और रूस का पेमेंट इस प्रकार अटक गया। रुपये का जो पेमेंट भारत ने किया उसका रूस कोई इस्तेमाल नहीं कर पा रहा है। पुतिन के खिलाफ विद्रोह हो गया है और अगर वो इस रुपये का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे तो काम कैसे चलेगा। अभी हाल ही में जो Pakistan को रूस ने कच्चा तेल सप्लाई किया है उसका प्रमुख कारण यही है कि Pakistan ने पेमेंट चाइनीज करेंसी युआन में किया है। अब भारत तो युआन में पेमेंट कर नहीं सकता, तो बड़ा सवाल है रूस की समस्या कैसे सॉल्व होगी, कैसे पुतिन साहब को पेमेंट मिलेगा। तो दोस्तों आप देख लीजिए, भारत पेमेंट कर रहा है दिरहम के जरिए। यूएई और India के बीच जल्दी ही एग्रीमेंट होने वाला है जिसमें ऑयल ट्रेड दिरहम में और रुपये में होगा। तो रूस भले ही भारतीय रुपये का इस्तेमाल नहीं कर पा रहा है, लेकिन यूएई तो कर लेगा। यूएई के साथ तो हमारा ट्रेड हो रहा है। तो भारत और यूएई के बीच अगर रुपया दिरहम की मैकेनिज्म खड़ी हो गई तो दिरहम का इस्तेमाल करके रूस फिर युआन में कन्वर्ट करा सकता है अथवा डॉलर का इस्तेमाल करके अपना पेमेंट कर सकता है। कुल मिला के इस प्रकार रूस का काम चल जाएगा, उसको डॉलर में करना हो या युआन में पेमेंट का लाभ उठाना हो वो स्वतंत्र रहेगा। भारत को यूएई के साथ दिरहम में ट्रेड करने से युआन के ऊपर जो निर्भरता पैदा करने को रूस कह रहा है वो समस्या सॉल्व हो जाएगी। इस प्रकार युआन का सांप भी मर जाएगा और भारत की लाठी भी ना टूटेगी। दिरहम में ये जो ट्रेड है जल्दी से जल्दी होगा। लेकिन फिर भी हमारा रूस से यही आग्रह है कि आपकी हाल फिलहाल तो समस्या हमने सॉल्व कर दी, लेकिन फिर भी अच्छा होगा यदि आप भारत में इस रुपये को इन्वेस्ट करें, भारत से माल खरीदें, वो लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन होगा। हाल फिलहाल दिरहम से बात चल जाएगी आपकी, लेकिन हमारी समस्या सॉल्व जब ही होगी जब आप या तो इन्वेस्टमेंट बढ़ाएंगे या भारत से माल खरीदेंगे। तो हम आपकी शॉर्ट टर्म समस्या सॉल्व कर रहे हैं, उम्मीद है कि आप हमारी लॉन्ग टर्म समस्या का समाधान निकालेंगे। और जहां तक ये सवाल है कि पुतिन साहब के खिलाफ जो विद्रोह हुआ है उसका क्या अंत होगा, तो इस बात की संभावना है कि America, यूक्रेन और यूरोप भी इस आग में घी डाल रहे हो, लेकिन पुतिन साहब क्या हारेंगे, इसकी संभावना अभी बहुत कम लगती है। क्योंकि भैया पुतिन साहब अगर वहां पर रूस में हैं तो समस्या सुलझी हुई है, समस्या कम है। अगर भाड़े के टट्टू के हाथ में रूसी परमाणु हथियारों की कमान आ गई तो वो America, यूरोप, चीन, भारत सबके लिए बहुत बहुत ज्यादा बुरा होगा। भस्मासुर है, अगर America पालेगा तो America को भी भुगतना पड़ेगा। पुतिन साहब वैगनार चीफ से बढ़िया हैं, ये बात जान जाए America, जितने जल्दी जानेगा उतने जल्दी उनका भला होगा।